Squamous Epithelium, इसको टेसलेटेड भी कहते हैं, इसको पेवमेंट एपिथेलियम भी कहते हैं, इसको इतने नामों से कहा जा सकता है। इसके जो सेल्स होते हैं वो थिन होते हैं और फ्लैटेंड होते हैं, चपटे होंगे, और इसमें एक प्रोमिनेंट न्यूक्लियस होता है, और न्यूक्लियस इतना प्रोमिनेंट होता है और सेल इतना थिन होता है कि वो जो न्यूक्लियस है वो बल्ज करता है सेल के बाहर, बाहर से अलग से दिखने लगता है बल्जिंग इसकी। ये देखिए बड़े बड़े प्रोमिनेंट इसके न्यूक्लियस हैं, ये इसके एपिथेलियल सेल्स हैं और ये इसका किनारा है। ये जैसे रोड साइड में पेवमेंट बनता है और एक ही तरह के या फ्लोर घर की बनती है, एक ही तरह की टाइल्स जो हैं वो क्लोजली फिटेड होती हैं और एक दूसरे से अच्छे ढंग से जुड़ी होती हैं, तो इसलिए इसको टेसेलेटेड भी कहते हैं, पेवमेंट कहते हैं। ये जंक्शंस हैं, ये न्यूक्लियस हैं, ये बेसमेंट मेम्ब्रेन, बेसमेंट मेम्ब्रेन पर ये सेल्स जो हैं रेस्ट करते हैं। तो बेसमेंट मेम्ब्रेन मेनली जो है दो चीज़ों से बना है, एक तो इसमें फाइबर है, वो फाइबर मोस्टली कोलेजन है, और दूसरा है जो मैट्रिक्स जो इसके कनेक्टिव टिश्यू सेल्स जो हैं सेक्रेट करते हैं। ये दो चीज़ें मिला के बेसमेंट बनाती हैं, बेसमेंट मेम्ब्रेन हो गई है। ये जो टिश्यूज़ हैं ये कहाँ कहाँ पाए जाएंगे, देखिए ये रीनल कैप्सूल है, ये रीनल बना दिया गया of kidney, alveoli of lungs, ये देखिए ये लंग का एक छोटा सा डायग्राम यहाँ बनाए हैं, यहाँ पर एल्वियोलाई शो की गई है। रियली ये ट्रेकिया है और ट्रेकिया जो ब्रांचिंग होती है तो दो ब्रांकाई बनती हैं और ब्रांकाई से फिर ब्रांकियोल निकलते हैं और ब्रांकियोल से फिर ये डक्ट निकली और ये सैक हो गया, और सैक के अंदर छोटे छोटे बॉल्स होंगे जिनको एल्वियोलाई कहा जाएगा, और वो एल्वियोलाई की जो लाइनिंग है वो इन सेल्स के द्वारा, स्क्वैमस सेल्स के द्वारा होती है। और ब्लड कैपिलरीज की वाल्स भी बनाते हैं। ब्लड की कैपिलरीज जो हैं वो एक सेल थिकनेस की होती हैं, सिंगल सेल थिकनेस की, और ब्लड की कैपिलरीज में इस स्क्वैमस सेल्स को कहा जाता है endothelium.